नमश्कार हर खबर अर्याना देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ रुष्टि शुक्ला बुल्टन की शिर्वात करते हैं बड़ी खबर के साथ बड़ी खबर आपको बता देते हैं अर्जुन चोटाला की पतनी कोरोना पॉजिटिफ हुई है एक अधिवक्त को कोरोना इक अधिवक्त को भी कोरोना हुआ रुटन के यह स्वासभाग की मीटिंग भी हुई है स्वास्वभाग और प्रसाशन की मीटिंग हुई है आपको बताते चले चौदरी देविलाल उनिवर्स्टी में कंट्रोल रूम बनाया जवाएगा जिसको लेकर के स्वास्वभाग की मीटिंग रखी गई तो हैं आपको बताते चले एक अधिवक्ता को भी कोरोना हो गया है कंट्रोल रूम के लिए स्वास्वभाग की मीटिंग हुई है स्वास्वभाग और प्रसाशन की हुई मीटिंग चौदरी देविलाल उनिवर्स्टी में बनेगा कंट्रोल रूम अर्जुन चौचाला की पत्नी हुई कोरोना पॉजिटिव एक अधिवक्ता को भी हुआ कोरोना कंट्रोल रूम के लिए स्वास्वभाग की हुई मीटिंग स्वास्वभाग और प्रसाशन की मीटिंग हुई है चौधरी देविलाल उनिवर्स्टी में बनाये जवाएगा कंट्रोल रूम जिसको लेगर के स्वास्वभाग और प्रसाशन की मीटिंग रखी गई आपको बताते चले अर्जुन चौचाला की पत्नी कोरोना पॉजिटिव तो वहीं एक अधिवक्तों को भी हुआ कोरोना पिहोवा से बड़ी खबर आपको बता देते हैं सरकार के नियमों की ज्वंकर धज्यां उड़ियें खुले हुए कॉलेज, स्कूल और कोचिंग सेंटर सरकार ने कोरोना के च्वलते बंद किये थे उसके बावजूत भी आपको बताते चले कॉलेज, स्कूल और कोचिंग सेंटर खुले हुए हैं 12 जनवरी तक बंद करने के आदेश दिये थे तो सरकार के नियमों की ज्वंकर धज्यां उड़ाई जा रही हैं पिहोवा में पिहोवा से बड़ी खबर आपको बता रहे हैं जो आपर सरकार के नियमों की धज्यां उड़ाई जा रही है स्कूल, कॉलेज और कोचिंग सेंटर खुले आन खुले जा रहे हैं सरकार ने कोरोना के चलते इनको बंद किया था 12 जन्वरी तक बंद रखने के आदेश जारी किये गए थे लेकिन सरकार के नियमों की जमकर धज्यां उड़ाई जा रही है आप तस्वीरे भी देख सकते हैं तस्वीरे आपको हम दिखा रहे हैं जहापर बच्चे कोचिंग सेंटर में पढ़ते हुए बच्चों की जिंदिगी के साथ खिलवार किया जारा है जहापर सरकार ने आदेश दे दिये हैं कि 12 जन्वरी तक कॉलेज स्कूल और कोचिंग सेंटर को बंद किया जाएगा उसके बावजूत भी आप देखिए बच्चों लगतार कोचिंग सेंटर जा रहे हैं बच्चे कॉलेज स्कूल भी जा रहे हैं तो यहाँ पर सरकार के नियमों की जमकर धज्जिया उड़ाई जा रहे हैं पी होवा सी आपको हम खबर बता रहे हैं जो आपर सरकार के नियमों की खुले आम धज्या उड़ रही हैं खुले हुए एक कॉलेज, स्कूल और कोचिंग सेंटर और इसी खबर पर ज्वादा जवानकारी के लिए हमारे सायोगी वाईडी सास्त्री हमारे साथ जुड़ गया है आपके पास आना चाहूंगी जिस तरीके से सरकार ने आदेश दिये कि 12 जनवरी तक स्कूल, कॉलेज और कोचिंग सेंटर को बंद किया जाएगा लेकिन ये तस्वीरे देख कर पता चल रहा है कि सरीके से नियमों की धज्या उड़ाई जा रहे हैं सरकार के नियमों की जमकर धज्या उड़ाय जा रही हैं खुले हुए हैं कॉलेज स्कूल और कोचिंग सेंटर सरकार ने कॉरोना के चुलते आदेश जाड़ी किये थी कि 12 जनवरी तक बंद किये जाएगे कॉलेज स्कूल और कोचिंग सेंटर उसके बावजूत भी इस तरीके की तस्वीरे सामने आ रहा है, बच्चों की जिंदगी के साथ खिलवार किया ज़ा रहा है, आप देख सकते हैं किस तरीके से बच्चे कोचिंग सेंटर पहुच रहे हैं पढ़ने के लिए, जब की आदेश ज़ारी किये गये थे और सबसे नियमों का पारण किया ज़ा रहा है, खुले आम, सरकार के नियमों की धजियां आप पर उड़ती नजर आ रही हैं, सरकार के नियमों की धजियां किस कदर यहां पर उड़ाई जा रही हैं, आप इन तस्वीरों में देख सकते हैं, पिहोवक यह तस्वीर हैं आपको हम खोले जा रहे हैं। सरकार ने कोरोना के चोलते कालेज, स्कूल और कोचिंग सेंटर को बंद किया था। उसके बावजूत भी तरीके की तस्वीरे देखने को मिल रही है। खुले हुए हैं कालेज, स्कूल और कोचिंग सेंटर. रोतक में प्रदेश इस्तरिये बिजवेपी की संगनाटमक बैठक हुई जिसकी अद्धक्षता में बिजवेपी प्रदेश अद्धक्षोपी धन्खर ने की बैटक के बाद बिजवेपी प्रदेश वद्देख शोपी धनकर ने कहा कि पार्टी के बैठक में दो प्रमुक मुक्य उद्देश थे पहला प्रदेश भर की बीजवेपी मोर्चे और प्रकोष्टों की जनता में जाने की आगामी कालिक्रम तेह करना और दूसरा अमरत महसर जिसके तहत आजादी के 75 साल पूरे होने पर हमने तिरंगा यात्रा निकाली इसके अलावा उन्होंने डाटम माइनिंग हद्से पर कहा कि यह बहुत ही दुखाधासा है जिसके निश्चे तौर पर राज होने चाहिए जितने भी कम है कि ऐसे स्टेट हैड्स की इकरे से मिटिंग है हर विभाग हर प्रकोष्ट हर मोर्चे और इसे बैठक का जो मुख्षे उदेश्य है वो है दो देश्यों पर यह हो रही है एक को देश्य है आगामी योजना एक पूरे समय का रोड में अप्तियार करना है कि आने वाले समय में हर प्रकोष्ट में हर मोर्चे ने हर विभाग ने कहां तक अपने काम को पहुंचाना है कि उसके साथ साथ दूसरा टार्गेट है अमरित महुत्साव का क्योंकि यह आजादी का पचेत्रमा साल है बहुत महत्तपून साल है फिरंगा यात्रा से सरूख लिये थे और हमारे 129 लोग जाकर आए डिप्टी सियन दुश्यन चटाला ने अपने काराले में कई भागों के वरिष दिकारियों के बैठक के दक्षता की वह उन्होंने बताया कि गुरुगराम में हैली हब बनाया जाएगा जोहां पर हैली कॉप्टरों के लिए हैली पोर्ट से लेकर के उनके हैंगर रिपेर स समय तो उनके एवियंशन फैसिलिटी उपलब्द करवाई जाएगी साथे साथ बताये कि हैली हब दीश में अपनी तरीके का ऐसा पहला हब होगा जहां पर हैली कॉप्टरों के लिए एक ही स्तान पर उक्तसारी सुवधाइं उपलब्द होंगी इसके अरावा आपको बतात चले डिप्टी सीम ने बताया कि गुरुग्राम में जिस स्तान पर हैली हब बनाया जवाएगा वहां से मेट्रों की सुवधा भी नजदीक होगी उन्होंने अधिकारियों के तरदेश दिये हैं कि उक्त प्रिस्तावत हैली हब को लेकर के प्रोजक्ट तयार किया जवाए और जमीन लेने के साथ साथ अन्न सुवधाओं को शुरू करने में आने वाली अर्चनों को दूर करने का कारे किया जाए डिप्टी सीम दुशन चटाला ने अपने काराले में कई विभागों के वरिष्ट अधिकारियों की बैठक करी है वह उन्होंने बताए कि गुरुग्राम में हैली हब बनाया जवाएगा जवाएगा जवापर हेली कॉर्प्टरों के लिए हर प्रकार के सुवधाओं को पलब्द करवाया जवाएगा 2022 में होने वाले यूपी चुनाफ को लेकर के यूपी और हरियाना के अधिकारियों की सयूंत बैठक पलबल में होडल के हरियाना टूरिजम कॉम्प्लेक्स में हुई आपको बताते चले हुए उपायूत कृष्ण कुमार ने जवानकारी देते हुए बताए कि यूपी में चुनाफ शांती पुन तरीके से संपन हो इसी को लेकर के ये बैठक की गई है सभी विश्यों पर सभी अधिकारियों ने अपने अपने विचार रखे वहीं जुलाव पायूत कृष्ण कुमार ने कहा कि उन्होंने यूपी के अधिकारियों को आश्वाशन दिया है कि मत्रा है और उठापे अबी चुनाफ होने है और ये चुनाफ को शांती पुरण कराने के लिए बौनोजिला के अधिकारियों की आपस में ओडिनेशन मिटिंग जिसमें जो भी सयोग अवारी तरफ से बलवल की तरफ से रहेगा कानू निवेश्था बनाने के लिए या बा बाबल शेत्र के गांफ टांकडी के बस स्टेंड और अम्बेटकर चौक का नाम बदल कर हिंदू सम्राठ प्रत्वी राज्चवान के नाम पर रख दिया गया है जिसको ले करके विवाद खड़ा हो गया वैस मामली को ले करके स्टेम संजीव कुमार ने ग्रामीडों के साथ बैठक करी और नसीहत दिया है कि वह खुद कानून को हाथ में नाले वालकि प्रिसाश्वन इस समस्या का समधान सुहार्द पूर्ण धंग से निकालेगा उन्होंने ग्रामीडों को आश्वाशन दिया कि उक्तिस्तानों की यथा स्तिती बरकरार रखी जाएगी दोलनों पक्सों को भुलाया था और उन्होंने अपने बात रखी और उसके बाद जो है सरो समती से फैसला लिया गया जो यथा स्तिती थी पहले तो वो बनी रहीगी साल 2019 में भरते हुए ABRC और BRP करमचारियों ने सेलरी बढ़ानी के मांग को लेकर के ADC को ग्या पन सौपा और जोल्दी उनकी सेलरी बढ़ानी के मांग करी इस तोरा नाराज करमचारियों ने कहा कि उनकी सेलरी DC रेट से कम है ABRC और BRP करमचारियों ने बताया कि उन्हें साल 2019 में भरती किया गया था लेकिन तब से ही उन्हें छटवे बेतनायों के हिसाब से सेलरी दी जा रही है जबकि दूसरे विभागों में साथवे बेतनायों के हिसाब से सेलरी दी जा रही है हम यहां पानिपत जिले से सभी नए अपॉइंटी ए बियार्पी जो एससे के अंतरगत कार्या करत हैं वो पहुंचे हैं हमने एडीसी मेडम को ग्यापन दिया है एडीसी मेडम की अनफसिती में हम यह ग्यापन के आए हैं इसमें हमारी में मांगे यह है कि हमें जो बेसिक बियार्पीज को 16,290 रुपे और बियार्पीज को 18,423 रुपे दिया जा रहा है वो 6 CPC के हिसाब से दिया जा रहा है जबकि कई अन्य भी बागों में भी नेशनल हैल्थ मिशन अधी इनको भी 7 CPC का लाब दिया जा चुका है तो था 2019 से जब से हम कार्यरत हैं उसके बाद हमारा जो इंक्रीमेंट है वह भी फिक्स पर ही लग रहा है तो हमारी यह मंग है कि हमें भी 7 CPC के हिसाब से यह वेतनवी संकतिया है यह दूर की जाए है सर हमें 6 CPC के तहत हमें सैलरी दी जा रही है और हम यह चाते हैं कि हमें 7 CPC के हिसाब से हमें सैलरी दी जाए क्योंकि हमारी जो क्वालिफिकेशन है वो डिजर्व करती है कि हमें जिस हिसाब से मारी क्वालिफिकेशन है हम PG with 60% above marks और सातमें B.I.net की क्वालिफिकेशन मांगी गई थी जो कि हम सब की है तो उसके हिसाब से हम यहां पर सेलरी के लिए हमारा मुद्धा उठाना है वक्त उच्छला एक छोटे सब्रेक का जल्धा सरोत है